सब्सक्राइब करते हैं ओके सो नेक्स्ट वेस्टन है क्वेस्टन नम्बर एप एलिमेंटरी का और यह क्वेस्टन हमको यह कह रहा है तो कंस्ट्रक्ट एन एक्विलेटर ट्रेंगल कोला गिवन बेस गिवन लाइज इस फॉर सेंटिमेटर लॉग सब्सक्राइब कर्म पेस्टन है हम उसको अग्विल लेनल पैसी के अगद्ह निए सफिर प records लेना है क्वटर से मिए करना एक अब पॉइंट फॉइंट रखना है और यहवाल्य पैक्पर ध्मेश करना है तो हम में सभाई है A B से, ओके, फाइम, फिर इसके बाद हमें एक आर्क बनाना है, अब साइड में, और वैसे ही पॉइंट A पी रखे हम, एक और आर्क बनाएंगे, और इसका जो क्रोस बना है, हम उसको नेम देते हैं C, और अब हम ये आर्क क्रोस को पॉइंट A, और पॉइंट B से जोइन कर ल आर्क को equilateral triangle में जाएंगा, equilateral triangle ये होता है, जिसके ज़िए सभी sides equal length के होते हैं, जैसे line A, line A B 4 cm है, अब line A से भी 4 cm है, और line B से भी 4 cm, ये है equilateral triangle, अब next question 9 है, और question 9 ये कह रहा है to construct an isosalus triangle with the help of one equal side and one equal angle being given so question ये है construct an isosalus triangle with one of the equal sides being 5 cm long and one of the equal angles being 65 degree तो ये ये कहने की कोशिश कर रहा है isosalus triangle तो मतलब जिसके 2 sides same रहते है तो इसमें ये बोल रहा है कि हमें एक triangle बनाना है isosalus triangle बनाना है जिसका angle 65 degree है और एक जो side है वो 5 cm का है तो हम एक random line ले ले लेते है ठीक है फिर उसके बाद हम D के help 65 degree का angle लेंगे पॉर क्या इसका हम point कर दो कर लेते हैं A, B A पे हम cross रखेंगे D का और वहां से हम 65 degree का point ले लेंगे इसमें इसमें डारेक्ली बोले 65 degree वो कोई भी angle बोल सकता है 65 degree का एक हम extension लेंगे अभी यहां से line का फिर next उसमें ये बोला है कि जो एक side है वो 5 cm क्या होना चाहिए तो मैं अब इसको compass के थूँ 5 cm ले लूँ ओके या फिर मैं directly कोई भी side को या फिर ये या फिर ये किसी को भी 5 cm ले लिए तो मैं डारेक्ली ले लेता हूँ डारेक्ली मैंने 5 cm ले लिया इसको पॉइंट C दे दिया अब मैं यहां को आसे वहां स्ट्रेंगे बनाना है तो मैं अब C पॉइंट पे compass रखूँगा मैंने C पॉइंट पे compass रखा और मैं लेंग यह तक जाऊंगा ओके और नेक्स्ट कट मैं यहां पर कर दूँगा जो भी लाइन यह पी पर जो कट आएंगा मैं वो ले लूँगा और फिर मैं वो कट को सी से जॉइन कर दूँगा तो यहां पर एक चीज जरूरी ध्यान रखने जरूई है कि आप यह एंगल को एसा आर्क दे और आप यह 65 डिगरी रखे क्योंकि प्लेन जमेट्री में अगर कोई स्पेसिफिक एंगल होता है जैसे हमने भी स्टार्टिंग में जब 90 डिगरी है अगर कोई सा आगल आता है जिस जो स्पैसिफाइड है कि इसको 65 होना पर 75 ही होना है तो आपको स्पैसिफ्फड करना पड़ेंगा जैसा यह कार्ग डे दिये और 65 डिगरी लीधे लेंट में इतना जरूरी नहीं है लेकिन अगर लेंट को भी आप देना चाहते हैं तो बस जैसे जो भी आपने लेंट के जैसे आप लेगों के जो बताना है तो मैं एसी की जो लाइन है उसके उपर 5 cm ऐसे लिख दूँगा ओके झाल